नमस्कार क्लास इलेवेंथ वाले छात्र, अपना इंग्लिश का त्रैमासिक परीक्षा का पेपर देख लीजिएगा। इस पेपर का समय तीन घंटे होने वाला है, पूर्णांक अस्सी अंक, और आपको इस पेपर का फुल सॉल्यूशन इसी वीडियो में मिलने वाला है। तो इस पेपर का हमारा पहला क्वेश्चन दिया सेक्शन ए से question number first. Question number first में आप सभी को एक पैसेज दिया गया है जो आपकी परीक्षा में दस नंबर का आने वाला है। आप सभी को परीक्षा में पैसेज को सावधानी पूर्वक पढ़ लेना है। इसको पढ़ने के बाद इसके नीचे आप सभी को दस क्वेश्चन दिए गए हैं। तो पहला क्वेश्चन देख लीजिएगा। पहले क्वेश्चन में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा सी वाला, बोथ ए एंड बी। और दूसरा देख लीजिएगा, दूसरे में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा सी वाला, बेटर इन क्वालिटी। तीसरा देख लीजिएगा, तीसरे में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा ए वाला। चौथा देख लीजिएगा, चौथे में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा ए वाला, अगस्त से फरवरी। फाइव वाले क्वेश्चन देख लीजिएगा, फाइव वाले क्वेश्चन में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा डी वाला। और सिक्स वाला क्वेश्चन देख लीजिएगा, सिक्स वाले क्वेश्चन में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा बी वाला, टू टाइप्स है। और सेवन वाले क्वेश्चन में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा सी वाला, बोथ ए एंड बी। और एट वाला क्वेश्चन देख लीजिएगा, एट वाले क्वेश्चन में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा ए वाला, ट्वेंटी फाइव परसेंट। और नाइन वाला क्वेश्चन देख लीजिएगा, जिसमें तो इसमें आपको लिखना होगा ए वाला करेक्ट आंसर। और आपका टेन वाला क्वेश्चन दिया, टेन वाले क्वेश्चन में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा ए वाला, जिससे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के दस नंबर कंप्लीट हो जाएंगे। अब आप सभी क्वेश्चन नंबर टू देख लीजिएगा, इसमें भी आप सभी को एक पैसेज दिया गया है जो आपकी परीक्षा में चार नंबर का आने वाला है। तो आप सभी इस पैसेज को ऊपर से लेकर नीचे तक पढ़ लीजिएगा। इसको पढ़ने के बाद इस पैसेज में आप सभी को सबसे पहले इस पैसेज का टाइटल, शीर्षक आपको बताना होगा। उसके बाद आप सभी को नोट्स बनाकर लिखना है, जिससे चार नंबर यहाँ से कंप्लीट हो जाएंगे। तो इसका आंसर भी आपको बता देंगे इस वीडियो के लास्ट में। अब आप सभी क्वेश्चन नंबर थ्री देख लीजिएगा सेक्शन बी से। क्वेश्चन नंबर थ्री के पहले में आप सभी को एक नोटिस बनाकर लिखना होगा और इसके और वाले क्वेश्चन में आप सभी को एक अट्रैक्टिव पोस्टर बनाकर लिखना है।
तो सभी के आंसर आपको बता देंगे इस वीडियो के लास्ट में। अब आप सभी क्वेश्चन नंबर फोर देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर के पहले में एक लेटर आपको लिखना होगा और इसके और वाले क्वेश्चन में भी आप सभी को एक लेटर लिखना है। तो दोनों के आंसर बता देंगे। अब आप सभी क्वेश्चन नंबर फाइव देख लीजिएगा, जिसमें क्या करना है, किसी एक टॉपिक पर एक आर्टिकल तैयार करके लिखना है। तो आप सभी किसी एक टॉपिक पर एक आर्टिकल तैयार कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, ठीक है। और इसका और वाले क्वेश्चन में आप सभी को एक रिपोर्ट तैयार करके लिखना है। अब आप सभी सेक्शन सी से क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिएगा, फिल इन द ब्लैंक्स, मतलब रिक्त स्थानों की पूर्ति करके लिखना होगा, जो आपकी परीक्षा में आने वाले पांच नंबर के। तो पहला देख लीजिएगा, पहले में आपको आर्टिकल का प्रयोग करना होगा। तो पहले में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा अन, और दूसरे में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा माई, तीसरे में करेक्ट आंसर आपको आ, लिखना होगा एनी, और चौथे में मतलब डी वाले में आपको करेक्ट आंसर लिखना होगा विथ, और इसके साथ ही यहाँ पर ई वाले में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा यहाँ पर अंतिल, और एफ वाले में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा हुज, जिससे पांच नंबर यहाँ से कंप्लीट हो जाएंगे। पढ़ लीजिएगा। और आप सभी क्वेश्चन नंबर सेवन देख लीजिएगा, do as directed any five, निर्देश के अनुसार इन क्वेश्चनों के जवाब देने होंगे। तो पहला आपका दिया जिसमें क्या पूछा है, ही डिड इट, तो इस सेंटेंस को आप सभी को नेगेटिव में बदलना होगा। और बी वाला आपका दिया है दे आर प्लेइंग फुटबॉल, तो इसको आपको ओएस में चेंज करना होगा। और सी वाला देख लीजिएगा, सी वाले में आप सभी को इफ के स्थान पर अनलेस का प्रयोग करना है। और डी वाला देख लीजिएगा, जिसमें क्या करना होगा, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में इस सेंटेंस को चेंज करना है। ई वाले में आप सभी को सो डेट का प्रयोग करना होगा। और एफ वाले में आप सभी को इस सेंटेंस को करेक्ट मतलब सही करके लिखना है, शुद्ध करके लिखना है। तो सभी के आंसर आपको बता देंगे। अब आप सभी सेक्शन डी से क्वेश्चन नंबर एट देख लीजिएगा। इसमें एक पैसेज दिया है जो आपकी परीक्षा में आने वाला पांच नंबर का, तो आप सभी इस पैसेज को पढ़ लीजिएगा। इसको पढ़ने के बाद इसके नीचे पांच क्वेश्चन दिए हैं। हु इज मैरी, तो पहले में लिखना होगा करेक्ट आंसर लिख लीजिएगा ए वाला, और दूसरा आपका दिया, दूसरे में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा सी वाला, तीसरे में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा बी वाला केम आउट, और चौथे में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा सी वाला देयर एंड वाज नियर।
और फाइव वाले में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा बी वाला एंजल। अब आप सभी क्वेश्चन नंबर नाइन का ए वाला क्वेश्चन देख लीजिएगा। तो इसमें एक काव्यांश दिया है, इस काव्यांश को पूरा पढ़ लीजिएगा जो आपकी परीक्षा में आने वाला तीन नंबर का। इसको पढ़ने के बाद इसके नीचे तीन क्वेश्चन आप सभी को दिए गए हैं। तो पहला देख लीजिएगा, who are Betty and Dolly. तो पहले में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा सी वाला, और दूसरे में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा सी वाला फास्ट, और आपका थ्री वाला दिया, थ्री वाले में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा बी वाला। अब आप सभी क्वेश्चन नंबर नाइन का बी वाला क्वेश्चन देख लीजिएगा। इसमें एक पैसेज दिया गया है जो आपकी परीक्षा में चार नंबर का आने वाला है। इसको देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा। इसको देखने के बाद इसके नीचे आ, चार क्वेश्चन दिए। तो पहला आपका दिया है from which lesson this text has been taken. तो पहले में करेक्ट आंसर आपको लिखना होगा ए वाला, द एड्रेस. दूसरा देख लीजिएगा, दूसरे में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा सी वाला, हियर मदर। और तीसरा आपका दिया, तीसरे में आप सभी को करेक्ट आंसर लिखना होगा बी वाला, वैल्यूबल। और आपका चौथा दिया, चौथे में करेक्ट आंसर लिखना होगा सी वाला, मेमोरीज। अब आप सभी क्वेश्चन नंबर टेन देख लीजिएगा, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। तो आपको पांच क्वेश्चन दिए, ठीक है, तो पांचों के आंसर आपको परीक्षा में लिखना होगा। तो इनके आंसर आपको बता देंगे इस वीडियो के लास्ट में। अब आप सभी क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लीजिएगा। इसमें आपको चार क्वेश्चन दिए, चारों में से सिर्फ तीन क्वेश्चन के जवाब देना है, आंसर लिखना है परीक्षा में। बारहवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, जिसमें दो क्वेश्चन दिए, दोनों के आंसर आपको लिखना होगा परीक्षा में। और तेरहवां क्वेश्चन आपका दिया है, ठीक है, और चौदहवां क्वेश्चन आपका दिया है, पढ़ लीजिएगा, मतलब याद कर लीजिएगा। और पंद्रहवां क्वेश्चन देख लीजिएगा, इसमें आपको दो क्वेश्चन दिए, दोनों में सिर्फ आपको एक क्वेश्चन का आंसर लिखना होगा एग्जाम में। अब मैं इस पेपर का फुल सॉल्यूशन आप सभी को बता देता हूं। तो आप सभी इस पेपर का फुल सॉल्यूशन देख लीजिएगा। जैसे कि हमारा पहला क्वेश्चन पूछा गया था, जिसमें एक पैसेज दिया गया था जो आपकी परीक्षा में आने वाला दस नंबर का, पढ़ लीजिएगा। और आप सभी का यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो का आंसर हो जाएगा, जिसमें टाइटल एंड नोट्स बना के लिखना है। तो इस प्रकार से आपको परीक्षा में टाइटल लिखना होगा, टाइटल के बाद आपको नोट्स बनाकर लिखना है इस प्रकार से, ठीक है। और आप सभी देख लीजिएगा।
सेक्शन सी से क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर, जिसमें फिल इन द ब्लैंक्स आपको करने हैं, और क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर देख लीजिएगा, जिसमें do as directed आपको करने हैं। इसके साथ ही आप सभी देख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर एट के आंसर। क्वेश्चन नंबर एट के बाद आप सभी को क्वेश्चन नंबर नाइन का ए एंड बी के आंसर यहाँ से मिल जाएंगे, ठीक है। अब हम चलते हैं यहाँ पर अगले क्वेश्चन के आंसर पर। तो यहाँ पर देख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर। क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद आगे हम चलेंगे तो आप सभी को क्वेश्चन नंबर थ्री का और वाला का आंसर यहाँ से मिल जाएगा, जिसमें एक पोस्टर बनाकर आपको लिखना होगा blood donation camp, donate blood के बारे में आपको एक पोस्टर बना के लिखना है, ठीक है। और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर देख लीजिएगा, थोड़ा यहाँ पर जूम करेंगे ताकि आपको ठीक से दिखाई दे, देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर के बाद यहाँ पर देख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर फोर का और वाला का आंसर, ठीक है। और आगे हम चलेंगे तो आप सभी को यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर मिल जाएगा, जिसमें important of games and sport, इसके बारे में एक शॉर्ट पैराग्राफ बना के लिखना है। अब आप सभी क्वेश्चन नंबर फाइव का और वाला का आंसर देख लीजिएगा, जिसमें ब्लड डोनेशन कैंप, इसके बारे में आपको एक रिपोर्ट तैयार करना है। अब आप सभी देख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर टेन का पहले का आंसर, दूसरे का आंसर आपको यहाँ पर दिया है और तीसरे का आंसर आपको यहाँ पर दिया है। अब आप सभी देख लीजिएगा फोर वाले का आंसर, फोर के बाद फाइव वाले का आंसर आपको दिया है और इलेवन का आपको पहले का आंसर दिया है और आप सभी को दूसरे का आंसर यहाँ पर दिया है और तीसरे का आंसर आपको यहाँ पर दिया है और चौथे का आंसर आपको यहाँ पर दिया है, ठीक है। और आप सभी को यहाँ पर बारहवें क्वेश्चन का पहले का आंसर दिया, दूसरे का आंसर आपको यहाँ पर दिया और आप सभी को तेरहवें क्वेश्चन का पहले का आंसर दिया और दूसरे का आंसर यहाँ पर दिया है। अब आप सभी देख लीजिएगा चौदहवें क्वेश्चन का पहला एंड इसका और वाला का आंसर, और आप सभी को मिल जाएगा पंद्रहवें क्वेश्चन का पहले का आंसर और इसका और वाला का आंसर भी यहाँ पर देख लीजिएगा। तो इस प्रकार से हमने इस पेपर का फुल सॉल्यूशन बता दिया है, ठीक है। मिलते अगले वीडियो में।